हेलो साथियों, कैसे हो आप सब। मैं Satyendra singh एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल JRS Academy पर। बच्चों, हम लोग पिछले क्लास में heat and thermodynamic unit हम लोगों ने देखा था और उसमें हम लोगों ने देखा था कि लिक्विड थर्मामीटर क्या होता है, और आज उसी के अंतर्गत हम लोग क्या देखेंगे, गैस थर्मामीटर के बारे में। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। गैस थर्मामीटर क्या होता है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो बच्चे आज पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो इससे पहले हमारी जो पिछली वीडियो है हीट एंड थर्मामीटर का, उसे आप जरूर देख लें ताकि सारी चीजें आपको एकदम क्लियर समझ में आए। ठीक है, आइए हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। हम लोग दोस्तों डिफरेंट थर्मामीटर में हम लोग देख रहे थे लिक्विड थर्मामीटर। आज हम लोग देखेंगे दूसरा gas thermometer. Gas thermometer, gas thermometer क्या होता है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, गैस तापमापी कहेंगे। गैस तापमापी, गैस तापमापी बच्चा क्या होता है कि यहाँ पर हम लोग क्या लेंगे, जो लिक्विड थर्मामीटर था, लिक्विड थर्मामीटर में हम लोग क्या करते थे, लिक्विड का यूज करते थे। गैस थर्मामीटर में हम लोग किसका यूज करेंगे, गैस का यूज करेंगे। लेकिन अब गैस में जो होती है वो आपका, आप जानते हैं कि हम किसी ऑब्जेक्ट, कोई ऑब्जेक्ट अगर है वो गर्म है तो वहां पर क्या करते हैं, थर्मामीटर को टच कराएंगे। जब टच कराएंगे तो उसके संपर्क में आएगा तो हीट एनर्जी का क्या होने लगेगा, फ्लो होने लगेगा। तो हीट एनर्जी का फ्लो होना ही उसका क्या बताएगा, धीरे धीरे उसकी प्रॉपर्टी में चेंजिंग आएगी, जो हम प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं उसकी चेंजिंग आएगी। तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर की वजह से चेंजिंग देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पर हम लोग देखें कि गैस में कौन, अ, मतलब कौन कौन सी प्रॉपर्टी हम यूज कर सकते हैं। तो अगर बच्चा हम लोग गैस तापमापी की बात करें तो हम लोग दो तरीके से देखते हैं। पहला नंबर अगर यहाँ पर देखें गैस तापमापी में पहला नंबर देखें तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि कांस्टेंट प्रेशर थर्मामीटर। क्या देखेंगे, कांस्टेंट प्रेशर थर्मामीटर। अब बच्चा बात आता है कांस्टेंट प्रेशर थर्मामीटर क्या होता है। कांस्टेंट प्रेशर थर्मामीटर क्या होता है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, नियत, नियत दाब गैस तापमापी, कांस्टेंट प्रेशर गैस थर्मामीटर। यहाँ पर गैस लिख लीजिएगा, नियत दाब गैस मापी। इसका मतलब क्या है कि नियत गैस तापमापी, तापमापी। और दूसरा जो हमें देखने को यहाँ पे मिलेगा दोस्तों वो कौन सा है, वो आपका है constant, constant volume, constant volume gas thermometer, constant volume gas thermometer, constant volume gas thermometer. इसे हम लोग क्या कहेंगे, नियत, नियत आयतन गैस तापमापी, नियत आयतन गैस तापमापी, नियत आयतन गैस तापमापी। तो ये दो तरीके के हम लोग क्या करते हैं, गैस थर्मामीटर देखते हैं, एक कांस्टेंट प्रेशर पर देखते हैं और एक कांस्टेंट वॉल्यूम पर देखते हैं। अब बात आती है कि जब हम कांस्टेंट वॉल्यूम पर देखते हैं और कांस्टेंट प्रेशर पर देखते हैं तो कैसे ये चीजें होती हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर देखें पहला नंबर, तो हम लोग क्या पहला देखेंगे, constant constant pressure gas thermometer, constant pressure gas thermometer, ठीक है ना, कांस्टेंट प्रेशर गैस थर्मामीटर। तो कांस्टेंट प्रेशर गैस थर्मामीटर में अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो प्रेशर होगा दोस्तों, जो प्रेशर होगा, जो दाब होगा, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। कि मतलब वो क्या रहेगा, नियत रहेगा, बदलेगा नहीं, ठीक है ना। इसका मतलब कि हम उसके प्रेशर पर ध्यान नहीं देंगे। जैसा कि अगर आप जानते हो कि जब भी टेम्परेचर में चेंजिंग देखने को मिलता है, टेम्परेचर में चेंज देखने को मिलता है, तो इससे उसके वॉल्यूम पर भी इफेक्ट पड़ता है और उसके प्रेशर में भी इफेक्ट पड़ता है, ठीक है ना। टेम्परेचर की वजह से वॉल्यूम और प्रेशर दो के दोनों में चेंजिंग देखने को मिलती है। जब भी किस, अ, की कहते हैं टेम्परेचर बदलता है तो आयतन भी बदलता है और दाब भी बदलता है, दो के दोनों में चेंजिंग देखने को मिलता है। अगर दोस्तों दो के दोनों में चेंजिंग देखने को मिलता है तो एक ही साथ क्या दो के दोनों में परिवर्तन देखने को मिलेगा? जी हाँ भाई, ताप बदलेगा तो प्रेशर भी बदलेगा, वॉल्यूम भी बदलेगा। लेकिन जब हम कांस्टेंट प्रेशर ले लेंगे तो इसका मतलब कि जब उसका ताप बदलेगा तो उसके हम केवल वॉल्यूम पे ध्यान देंगे, ना कि उसके प्रेशर में होने वाली चेंजिंग को ध्यान देंगे। समझ में आ गया कि नहीं? ये हो गया। तो यहाँ पर अगर हम प्रेशर को क्या कर दिए, कांस्टेंट कर दिए, तो परिवर्तन किस में देखने को मिलेगा? तो भाई जब टेम्परेचर आपका चेंज होगा, टेम्परेचर क्या होगा, अगर बढ़ेगा तो यहाँ पर देखने को मिलेगा चेंज होगा, तो हम लोग देखेंगे कि उसका जो वॉल्यूम होगा, वॉल्यूम होगा, आयतन होगा, वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर टेम्परेचर चेंज हो जाएगा तो उसका आयतन भी दोस्तों क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब ये दोनों एक दूसरे पर कैसे डिपेंड करते हैं, तो जो वॉल्यूम होता है दोस्तों वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, टेम्परेचर के। जो वॉल्यूम होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, टेम्परेचर के। और ये जो टेम्परेचर के होता है एट कांस्टेंट प्रेशर, At constant pressure. इसका मतलब क्या है कि जब हम इसमें चेंजिंग देखने को मिले देखेंगे तो उस टाइम जो प्रेशर होगा वो क्या रहेगा, कांस्टेंट। अब ध्यान दीजिएगा, जैसे ताप इंक्रीज करेगा वैसे ही उसका आयतन क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, और जैसे टेम्परेचर डिक्रीज करेगा वैसे ही उसका जो वॉल्यूम होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं? तो इसका मतलब कि गैस थर्मामीटर में हम प्रॉपर्टी के तौर पे क्या यूज करेंगे, वॉल्यूम को यूज करेंगे। तो ताप बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, ताप घटेगा तो वॉल्यूम कम हो जाएगा। इसी को हम चेंजिंग को ही काउंट करके हम बता सकते हैं कि ताप में कितना परिवर्तन हुआ, कितना उसका ताप चेंज हुआ या कितना उसका ताप एक्चुअल में है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया हमारा गैस थर्मामीटर। अब वही फार्मूला जो हम लोग टी बराबर लेते थे, तो यहाँ क्या हो जाएगा, V T minus V zero upon V hundred minus V zero into कितना, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम इस फार्मूले का यूज कर लेंगे और इसी फार्मूले की सहायता से क्या करेंगे, हम लोग कांस्टेंट प्रेशर गैस थर्मामीटर में हम लोग वॉल्यूम के चेंज होने से टेम्परेचर का पता लगा सकते हैं कि कितना टेम्परेचर में चेंजिंग हुआ है, कितना क्या कहते हैं टेम्परेचर चेंज हुआ है या उसका ताप कितना है, हम यहाँ से पता आराम से लगा सकते हैं। ठीक है साथियों, अब यहाँ पर इसकी बात हो गई। अब जो दूसरी बात आती है कि ये तो कांस्टेंट प्रेशर हो गया, लेकिन अब यहाँ पर हम लोग जो अगला देखेंगे वो क्या है आपका, अगला जो हम लोग देखेंगे वो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा कांस्टेंट वॉल्यूम गैस थर्मामीटर। तो जब हम लोग कांस्टेंट वॉल्यूम गैस थर्मामीटर की बात करेंगे तो देखते हैं दूसरा सेकंड नंबर क्या होगा, constant constant volume gas thermometer, gas thermometer, constant volume gas thermometer. इसका मतलब क्या है कि जो वॉल्यूम है दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट लेना पड़ेगा। जो आयतन है हमें क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट लेना पड़ेगा, ठीक है ना। आयतन हम क्या कर लेंगे, कांस्टेंट कर लेंगे। तो हमने बताया कि अभी जब टेम्परेचर चेंज होता है तो उसका प्रेशर और वॉल्यूम दो को दोनों चेंज होता है, तो दो में से एक को हम कांस्टेंट मानेंगे, अगले में चेंजिंग कराएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने क्या किया, प्रेशर को कांस्टेंट माना, वॉल्यूम में हमने चेंजिंग कराया, बोलिए। तो अब यहाँ पर जब हम वॉल्यूम को चेंज करा रहे हैं तो हमें क्या वॉल्यूम को कांस्टेंट कर रहे हैं, तो टेम्परेचर की वजह से, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से किसमें चेंजिंग देखने को मिलेगा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर किसमें चेंजिंग देखने को मिलेगा, प्रेशर में चेंजिंग देखने को मिलेगा, दाब में परिवर्तन देखने को मिलेगा। अब बात आता है कि जो प्रेशर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होता है एट कांस्टेंट वॉल्यूम।
एट कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है ना। नियत आयतन पर जो प्रेशर होता है वो ताप के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसका मतलब कि अगर ताप बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा, ताप घटेगा तो प्रेशर भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा। बोलिए समझ में आ रहा है, ठीक है ना। तो ये इतना चीजें, तो यहां से हम इसका उपयोग कर सकते हैं और इसी के अकॉर्डिंग इसका भी फार्मूला बन जाएगा, इसी के अकॉर्डिंग इसका भी फार्मूला बन जाएगा। क्या बन जाएगा, T इक्वल टू, यहाँ पर VT है तो यहाँ हम PT ले लेंगे, यहाँ पे P नॉट, यहाँ पे P hundred minus P naught into कितना, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसके आधार पर हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। बोलिए बच्चों, तो ये बच्चा क्या था, ये गैस थर्मामीटर के बारे में था। अब बात आती है कि कुछ गैस थर्मामीटर हैं जिनका रेंज कितना होता है, ठीक है ना। कुछ टेम्परेचर रेंज, कुछ गैस थर्मामीटर होते हैं उनका टेम्परेचर रेंज कितना होता है। तो अब देखिए यार दोस्तों, अलग-अलग गैसों का उपयोग करने पर इनका रेंज भी क्या होता है, अलग-अलग आता है। जैसे लिक्विड थर्मामीटर में हम लोगों ने देखा, जब पारा का हमने उपयोग किया तो उसका जो रेंज आया था वो कुछ और आया था, और यहाँ पर क्या कहते हैं, जब हमने एल्कोहल का यूज किया तो एल्कोहल का यूज करने पर जो उसका रेंज आया है वो कुछ और आया है, ठीक है ना। तो ऐसे ही गैस थर्मामीटर में क्या होता है कि जब हम क्या करते हैं, हम आ, गैस का यूज करते हैं तो अलग-अलग गैसों का जो नेचर होता है वो अलग-अलग होता है। तो डिफरेंट गैस के यूज करने पर जो उनका रेंज निकल के आता है वो डिफरेंट निकल के आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम देखें टेम्परेचर रेंज देखें, अगर हम यहाँ पर टेम्परेचर रेंज की बात करें, ठीक है ना, ताप परास, इसे क्या कहेंगे, ताप परास कहेंगे। कितने से कितने बीच के हम ताप को मेजर कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर हाइड्रोजन गैस तापमापी से करते हैं, हाइड्रोजन गैस तापमापी। अब हाइड्रोजन गैस तापमापी क्या होता है, तो कुछ नहीं होता बच्चा, बस इतना ही होता है कि जो गैस तापमापी है उसमें गैस के रूप में हम क्या यूज कर रहे हैं, हाइड्रोजन गैस, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन गैस तापमापी, तो इसका जो रेंज आएगा वो माइनस दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड से हम लोग कितना पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक के ताप को क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। ऐसे हमारे पास नाइट्रोजन गैस तापमापी।
नाइट्रोजन गैस तापमापी। अब नाइट्रोजन गैस तापमापी क्या है? तो ये भी कुछ नहीं है, बस नाइट्रोजन गैस हम यूज कर लेंगे गैस थर्मामीटर में, तो क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन गैस तापमापी। और इसका जो रेंज होता है ये आपका ये होता है माइनस दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड से सोलह सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक के ताप को क्या कर सकता है, ये मेजर कर सकता है। ये पूछा गया है नीट वगैरह के पेपर में आपका पूछा गया है। अब बात आती है किसका, हीलियम, हीलियम गैस तापमापी, हीलियम गैस तापमापी। अगर हम हीलियम गैस तापमापी की बात करते हैं दोस्तों तो इसका क्या हो जाएगा, दो सौ अड़सठ डिग्री सेंटीग्रेड से पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक के ताप को ये क्या कर सकता है, मेजर कर सकता है। तो ये आपके क्या कहते हैं अलग-अलग गैसों पर जो टेम्परेचर रेंज निकल के आ रहा है दोस्तों ये अलग-अलग है और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या हो गया, गैस थर्मामीटर हो गया और गैस थर्मामीटर का हम लोग यहाँ पर उपयोग किए, ठीक है ना। तो ये ओवरऑल दोस्तों किसके बारे में था, गैस थर्मामीटर के बारे में था। अब हम लोग दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चन हम लोग यूज करेंगे, लगाएंगे numerical. अब तक जो हम लोगों ने पढ़ा है हम लोग यहाँ पर numerical भी देखते हैं और आपका सारा numerical मैं लगभग लगभग कराऊंगा, जो बेहतरीन numerical है कुछ मैं कराऊंगा, कुछ आपके लिए होमवर्क दूंगा और वो क्वेश्चन आप क्या करेंगे, सॉल्व करके उसका आंसर कमेंट बॉक्स में आप जरूर देंगे, ताकि इससे हमें भी पता चले कि कौन-कौन सा बच्चा एक्टिव है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चन लगाया है स्क्रीन पर, आप देखिए इसमें कहा किसी वस्तु का ताप 10 डिग्री सेंटीग्रेड है, केल्विन पैमाने पर इसका ताप क्या होगा। इसका मतलब क्या है कि एक वस्तु है उसका ताप 10 डिग्री सेंटीग्रेड है, पूछा है कि केल्विन पैमाने पर इसका ताप कितना होगा। तो दोस्तों मैंने बताया था कि संबंध क्या होता है, C by five F minus बत्तीस बटे नौ आर बाई कितना फोर और ये आपका के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे कितना पाँच। क्या हमने यही संबंध बताया था, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात आता है दिया क्या है डिग्री सेंटीग्रेड, बदलना क्या है किसमें, केल्विन में। तो जो दिया है सेंटीग्रेड में दिया है, अब बदलना किसमें, केल्विन। तो इन दोनों को आप पकड़ लीजिए। जब इन दोनों को आप पकड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, C by five K minus दो सौ तिहत्तर बटे कितना हो जाएगा पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल, सी बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सेंटीग्रेड का दिया है तो सी की जगह पर रख दीजिए दस बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो दो सौ तिहत्तर इक्वल टू कितना के, तो के बराबर आपका तीन सौ तिहत्तर केल्विन हो जाएगा। इसका मतलब कि जो 10 डिग्री सेंटीग्रेड का ताप है वो केल्विन पैमाने पर कितना बताएगा, आपका तीन सौ तिहत्तर केल्विन बताएगा, ठीक है ना।
चलिए अब हम लोग देखते हैं जो दूसरा क्वेश्चन है, इसमें कहा, देखिए दूसरे क्वेश्चन में कहा है डिग्री सेंटीग्रेड तथा सेंटीडिग्री में क्या अंतर है। इसमें कहा है कि डिग्री सेंटीग्रेड तथा ऐसे सेंटीडिग्री में क्या अंतर है, क्या अंतर है भाई बताइए, तो क्या अंतर है। तो अगर देखा जाए, देखिए ये हमेशा ताप को बताता है, ये किसको बताता है, ताप को बताता है। किसको बताता है, ताप को बताता है, ठीक है ना। कौन, डिग्री सेंटीग्रेड। और ये जो आपका है ये ताप के अंतर को बताता है, तापांतर को बताता है, ठीक है ना, तापांतर को बताता है, बताता है। तो जब भी तापांतर को बता, बताना होगा, जैसे मैंने कह दिया कि दो तापों का अंतर केल्विन डिग्री सेंटीग्रेड पैमाने पर 10 है, तो ये तापांतर हमने बताया, डेल्टा सी का मान हमने बताया, तो हम इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, ठीक है ना, ऐसे लिखेंगे। लेकिन हमने कहा कि सेल्सियस पैमाने पर ताप 10 डिग्री सेंटीग्रेड है ये, तो हम ऐसे लिखेंगे। तो दो के दोनों में यही अंतर है। और हमने आपको बताया था ये formula delta C by five, delta F by nine, delta आपका आर बाई फोर और डेल्टा के अपान आपको कितना बताया था, 5 बताया था ना। यही रेंज हमने आपको बताया था, इन दोनों में चेंजिंग को हमने बताया था, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान दें, परिवर्तन को हमने आपको बताया था, ठीक है ना, जो ताप में परिवर्तन होता है। एक मिनट चेक कर लेते हैं मैंने बताया था या नहीं। नहीं, मैंने नहीं बताया था। आइए देख लेते हैं क्या होता है, समझिएगा, समझिएगा क्या होता है, चेक कर इसको बता देते हैं। तो ताप इसका कैसे इनमें चेंजिंग देखने को मिलता है। तो देखिए यार बच्चा, एक बात करते हैं, अगर हम यहाँ पर तापांतर की बात करते हैं, तापांतर की बात करते हैं, तो जब ताप को हम यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस की बात करते हैं, तो जैसे मान लेते हैं कि अगर हम, ध्यान देना बेटा, यहाँ पर हम सी बाई फाइव लेते हैं, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ लेते हैं। तो अब यहाँ पर अगर हम यहाँ से देखें, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहाँ से सी बराबर लूँ तो पाँच बटे नौ एफ माइनस बत्तीस हो जाएगा, ये होगा ना। तो अगर यहाँ से देखा जाए, मान लो सी वन ताप है तो वो फ़ारेनहाइट पैमाने पर कितना होगा, एफ वन होगा, होगा ना। अगर सी टू ताप है तो फ़ारेनहाइट पैमाने पर वो कितना होगा, एफ टू होगा।
होगा ना? तो ये हो गया। अब यहाँ पर बच्चा हम लोग क्या करते हैं, अगर यहाँ पर देखें तो इनमें चेंजिंग कितने का है, तो भाई अगर हमें चेंजिंग देखने को मिला तो हम क्या करेंगे, सी टू माइनस क्या करेंगे, सी वन करेंगे। अगर C two minus C one करेंगे तो सी टू का मान फाइव बाई कितना है, नाइन, और ये F two minus thirty two, और यहाँ पर सी वन का मान कितना है, फाइव बाई नाइन, तो F one minus thirty two. अब यहाँ से बच्चा जब लेंगे तो क्या दो को दोनों में पाँच बटे नौ कॉमन है, और C two minus C one को डेल्टा सी लिख देंगे। बोलिए, या आप ऐसे लिखिए अभी C two minus C one बराबर। तो यहाँ से अगर देखा जाए, ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ से देखा जाए तो क्या हो सकता है, तो यहाँ से दो को दोनों में पाँच बटे कितना है, नौ कॉमन है, पाँच बटे नौ कॉमन है, तो हम लिख सकते हैं एफ टू माइनस बत्तीस, और यहाँ से जब माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एफ वन प्लस कितना हो जाएगा, बत्तीस, और ये कैंसिल हो गया दो के दोनों, तो C two minus C one बराबर पाँच बटे कितना हो जाएगा, नौ, और ये एफ टू माइनस क्या हो जाएगा, एफ वन। अगर आप गौर से देखिए तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, डेल्टा सी बराबर पाँच बटे कितना, नौ, और इसे क्या लिख सकते हैं, डेल्टा एफ, ठीक है ना। सेल्सियस पैमाने पर ताप में परिवर्तन और यहाँ पर फ़ारेनहाइट पैमाने ताप में परिवर्तन, पांच को नीचे कर दो तो आपका डेल्टा सी बाई फाइव बराबर डेल्टा एफ बटे कितना हो जाएगा, नाइन। तो ये क्या दो के दोनों के तापों में परिवर्तन हुआ। अगर इनका आपका देखिए यहाँ ये इस रिलेशन को देखिए, अगर इस रिलेशन में नीचे पांच रहता ये रहता है तो ये ताप का है, तो अगर ताप का कितना है C by five, F minus बत्तीस बटे कितना नौ, आर बाई कितना फोर, और यहाँ पर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे कितना पाँच। तो अगर ये स्केल का है तो ये ताप का है, ताप में देखने को है, ताप को हम परिवर्तित करने का फार्मूला देखते हैं। तो इसी चीज को अगर हम यहाँ पर बच्चा टेम्परेचर डिफरेंस की बात करेंगे तो C by five delta F बटे कितना नौ, तो यहाँ क्या हो जाएगा डेल्टा आर बटे कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, और ये डेल्टा के बाई कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा। तो ये हमारा क्या बनेगा, पैटर्न बनेगा। क्या बनेगा, ये हमारा पैटर्न देखने को बनेगा। समझ में आया या नहीं? तो ये क्या है, ये ताप में परिवर्तन है। क्या है, ताप में परिवर्तन, ठीक है ना। अब जैसे अगर मैं इसका उदाहरण दूं कि कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन को कैसे हम लेंगे। जैसे मान लो अगर हमने कह दिया कि किसी वस्तु का ताप, ध्यान दीजिएगा, किसी वस्तु का ताप 50 डिग्री सेंटीग्रेड था, अब वो कितना हो गया 60 डिग्री सेंटीग्रेड, कितना हो गया 60 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। तो सेल्सियस पैमाने पर अगर ये है तो केल्विन पैमाने पर ताप में परिवर्तन, केल्विन पैमाने पर।
पर ताप में परिवर्तन कितना होगा, में परिवर्तन कितना होगा, परिवर्तन कितना होगा। तो बच्चा हम लोग क्या करेंगे, केल्विन पैमाने पर अगर हमें ताप में परिवर्तन देखना है तो यहाँ देखिए ताप में परिवर्तन कितने हो रहा था, 60 माइनस पचास बराबर कितना हो गया, 10 डिग्री सेंटीग्रेड का हुआ कि नहीं। इसका मतलब डेल्टा सी का मान कितना हो गया, 10 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम डिग्री सेंटीग्रेड नहीं लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे। ये एक्चुअल तरीका है, ठीक है ना, एक्चुअल तरीका ये है। ये हमेशा बताता है कि ताप में क्या हुआ है, परिवर्तन हुआ है। ये क्या बताता है बच्चा कि ताप में क्या हुआ है, परिवर्तन, ये ताप में परिवर्तन। वरना अगर हम ऐसे लिख दिए 10 डिग्री सेंटीग्रेड लिख दिए, अगर हमने ऐसे 10 डिग्री सेंटीग्रेड लिख दिए तो ये क्या बताएगा, ये सेल्सियस पैमाने पर ताप का मान बता रहा है, ठीक है ना। तब ये वैल्यू और उसमें बहुत अंतर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये जब ताप परिवर्तन, इसीलिए जब हमने उसमें यहाँ पर बात किया तो डिग्री सेंटीग्रेड और ये सेंटीग्रेड डिग्री, इन दोनों में क्या अंतर होता है, ये सेल्सियस पैमाने पर ताप को बताता है और ये सेल्सियस पैमाने पर ताप में परिवर्तन को बताता है, ठीक है ना। तो ये ध्यान आप दीजिएगा, ये तरीका है। तो बच्चा ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि सेल्सियस पैमाने पर अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड ताप का परिवर्तन हुआ तो केल्विन पर कितना होगा, तो भाई इन दोनों का रिलेशन आप पकड़ लीजिए। तो डेल्टा सी अपान कितना हो जाएगा 5 और डेल्टा के अपान कितना हो जाएगा 5, कैंसिल हो गया, तो डेल्टा सी बराबर क्या हो गया, डेल्टा के हो गया। तो यहां से अगर देखें डेल्टा के बराबर आपका कितना 10, ठीक है ना, तो 10 केल्विन का क्या होगा, परिवर्तन होगा। समझ गए आप। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि सेल्सियस पैमाने पर अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड का परि-, 10 डिग्री सेंटीग्रेड डिग्री का परिवर्तन हो रहा है तो केल्विन पर भी उतने का ही होगा। ये चीज आप रखिए, याद रखिएगा, ठीक है ना। केल्विन पर उतने ही क्यों होगा, क्योंकि दो के दोनों में क्या आता है, डिवाइडेड बाई 5 आता है। और अगर आपको नहीं यकीन आ रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। कैसे भाई, आप इस रिलेशन से आप चेक करिए, दिया कितना है 50 डिग्री का, तो हम क्या करेंगे सी बाई फाइव के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे कितना कर लेंगे 5, कैंसिल, 50 दिया है तो 50 बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर कर लेंगे। इसको इधर लाएंगे के बराबर तो 50 प्लस दो सौ तिहत्तर हो जाएगा, तो के बराबर आपका हो जाएगा 3, 7 5 12 के 2 हासिल 1 और 2 1 3, 323 केल्विन हो जाएगा।
ठीक है ना, ये 323 केल्विन। ऐसे हम क्या करेंगे, अगर हम इसका लें तो C बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, तो 60 पे हुआ है तो 60 बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, इसको इधर लाएंगे तो के बराबर 60 प्लस दो सौ तिहत्तर हो जाएगा, और यहाँ पर तीन सात छः तेरह के तीन और दो एक तीन, तीन सौ तैंतीस केल्विन। अब देखिए ये आपका के वन हो गया, ये समझो क्या हो गया के टू, तो डेल्टा के कितना आया है, क्या 333 माइनस दो तीन सौ तेईस आया है कि नहीं? तो यहां से क्या 10 केल्विन की ही तो चेंजिंग दिखा रहा है, बोलिए क्या 10 केल्विन का ही तो चेंजिंग यहाँ पर दिखा रहा है? तो इसका मतलब कि हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, लेके चलना पड़ेगा कि केल्विन आपका ये, तो यहां से हम डायरेक्ट कर सकते हैं। तो ये फार्मूला जब सेल्सियस से ताप परिवर्तन करना है किसमें, केल्विन पैमाने पर, फ़ारेनहाइट पैमाने पर, र्यूमर पैमाने पर चेंज करना है, टेम्परेचर को चेंज करना है। और ये फार्मूला हम तब यूज करेंगे जब हमें टेम्परेचर डिफरेंस को चेंज करना होगा। समझ पाए आप? जब हमें टेम्परेचर डिफरेंस को क्या करना होगा, चेंज करना होगा, तब हम इस फार्मूले का हम यूज करेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत? तो उम्मीद करता हूं साथियों ये लेक्चर आज आपको बहुत पसंद आया होगा, कुछ नया आपको सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये सब चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप अपना सहयोग दें, हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को बताएं ताकि वो भी हमसे जुड़ें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप जुड़ोगे तो हमारा भी क्या कहते हैं जो मोटिवेशन है वो बढ़ेगा, और हम भी और अच्छे से कंटेंट बनाकर आपके लिए लेके आएंगे, बेहतरीन क्वेश्चन लेके आएंगे जो आपके नीट वगैरह में पूछा जाता है, JEE मेंस वगैरह में क्वेश्चन पूछा जाता है, वहाँ से हम क्वेश्चन को उठाएंगे, कराएंगे। कुछ इंग्लिश मीडियम को जो क्वेश्चन होते हैं, इंग्लिश में जो क्वेश्चन आते हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे, देखेंगे। और मैं पहले बता दूं कि ये जो आ, आपका है वीडियो, ये किसी भी बोर्ड के बच्चों के लिए एकदम यूजफुल है जो हिंदी माध्यम से है, क्योंकि सबका जो पैटर्न है वो एनसीईआरटी है, खासकर UP board के लिए तो सबसे बेस्ट है, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूं बच्चा ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you साथियों।